अक्सर देखा जाता है कि बहुत से लोग अच्छे फिजीक एंड हेल्थ के लिए जिम को जाइन करते हैं बट जल्द ही डिजायर रिजल्ब्स ना मिलने की वज़े से हताज भी हो जाते हैं इसका सबसे बड़ा कारण है लैक ओफ नॉलिज या सही जानकारी का ना होना इस वीडियो में हम वो 15 important tips है step share करेंगे जो आपको body बनाने के शुरुवाती time में बहुत काम आएगे सबसे पहले एक अच्छे जिम का selection ज़रूरी है जिम चूज करते हुए उसकी location, environment, उसके trainer, जिम equipment जैसे काफी factors हैं जिने आपको परखना चाहिए एक अच्छा जिम कैसे चूज करें इसके लिए detail में जानने के लिए आप हमारी ये वीडियो भी देख सकते हैं second important tip है if possible एक अच्छा जिम पार्टनर बनाएं बर जिम पार्टनर ऐसा होना चाहिए जिसके fitness call आप से match करते हों so that आप दोनों एक जैसा workout साथ कर पाएं आपका partner fitness को लेकर serious हो otherwise आप भी अपने target से बठक जाएंगे क्योंकि एक serious fitness partner खुद भी motivate रहेगा और आप कोई motivate करेगा जो की fitness के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है करीब one month तक single body part exercise avoid करें rather mixed body part exercises करें compound exercises like squats, deadlift, chin-ups, bench breath जैसी exercises पर ज़्यादा द्यान दे as इनसे कई muscles एक साथ train होते हैं and ये muscle fiber को strong बनाने के लिए बहुत कारगर है cardio and interval training को पहले दिन से ही include करें ये आपका stamina बढ़ाने और respiratory system को strong करने के लिए बहुत ज़रूरी है रोज एक सी exercise ना करें, बदल-बदल कर करें अक्सर देखा गया है कि gym beginners जोज-जोज में heavy weights exercise करने की कोशिश करते हैं जो की गलत है श्रुवाती time में heavy weight पे नहीं, बलकी सही technique पे ध्यान दे and जैसे जैसे muscle strong होने लगे आप धीरे-धीरे सही technique के साथ weight बढ़ाते जाएं अच्छे result जल्दी मिलेंगे एक अच्छे workout session से पहले warm up बहुत ज़रूरी है एक अच्छा warm up muscle को flexible बना देता है जिससे workout के दोरान injuries के chances बहुत कम हो जाते हैं इसके अलावे एक अच्छा warm up body में energy देने वाले hormones को भी produce करता है और आपको workout के लिए mentally prepare भी करता है workout के दोरान body को hydrate डखना बहुत ज़रूरी है इसलिए बीच बीच में थोड़ा थोड़ा पानी पीते रहें इसे body को workout के लिए energy मिलती रहे गया आप जल्दी ठका मैसूस नहीं करेंगे और आप ऐसा करके खुद को workout के दोरान injuries और cramps से भी बचा सकते हैं During workout and post workout stretching बहुत ज़रूरी है stretching muscle को workout से होने वाली सूजन या inflammation से बचाती है इसके अलावा muscle के flexibility, strength and endurance को भी बढ़ा देती है and most important ये set के बीच में muscle recovery में भी helpful है नए नए जोश में body को overtrain कभी ना करें workout session को 45-60 minute का ही रखें else muscle injuries, cramps, receptor का सामना करना पर सकता है and overtrain करने से muscle growth पे भी बहुत फरक परता है हमेशा ध्यान रखें कि अगर कोई भी injury body में हो तो उसे कते ignore ना करें अपने doctor ये trainer से जरूर share करें और consult करें अगर medication की या rest की need हो तो जरूर लें अच्छी body एक healthy शरीड के साथ ही बन सकती है so healthy रहना आपकी पहली priority रखे and body बनाने के चकर में कोई जोखिम ना ले है body building के लिए अच्छी diet and mean दोनों ही key to success यासा पलता ही कुझी है एक बात हमेशा ध्यान में रखिए कि muscle gym में नहीं बनता है weight training सिर्फ muscle growth को promote करती है actual muscle growth अच्छी diet से होता है या recovery time में ही होता है so muscle growth के लिए अच्छी diet के साथ साथ कम से कम 7-8 गंटे की नीन जरूर ले body building food, diet, supplement etc. से related आप हमारी ये video जरूर देखे इनमें आपको body building diet related काफी अच्छे tips मिलेंगे gym join करते ही आप zero to hero होने का target ना बनाए बलकि step wise achievable targets बनाए इससे आप motivated रहेंगे as जल्दी ही निराश होने में आपको देड़ नहीं लगेगी अक्सर देखा गया है कि beginners gym join करने के बाद कई लोगों से सला लेके अपने आप ही अपने schedule में मंचाहे बदलाव कर लेते हैं या किसी gym में senior member जिसकी body अच्छी बनी हो उन्हें follow करना शुरू कर देते हैं and finally किसी भी plan को follow नहीं कर पाते हैं and इसी कारण से उन्हें कोई अच्छे results नहीं मिलते so हमारी यही सला है कि सिर्फ अपने coach को follow करे and अच्छी body वाले members से सिर्फ inspire हो and लगन से लगे रहें ना कि उन्हें copy करें आदरवाई नुकसान आपका ही होगा last important five जो कि सबसे जरूरी है वो यह है कि body रादो रात नहीं बनती so जैसा कि हमने पहले ही बताया कि जल्दी जल्दी results पाने की जहाँ ना रखें and patience रखें body बनने के process में patience, dedication, discipline सबकी बहुत जरूरत है, results जरूर मिलेंगे and दोस्तों आपके इस mission में fitnesstalkers.com की team भी आपका पूरा साथ देगी, बस आप dedicatedly लगे रहें and अपना पैस दे, hope इस वीडियो में दी गई knowledge आपको जरूर काम आएगी अगर आपके इस वीडियो से जुड़े कोई भी सवाल हो या कोई भी suggestion हो तो please comment करें हमारी बाकी body building related videos देखना ना भूले, regular updates के लिए YouTube चैनल को subscribe करें Facebook page Fitness Rockers को like करें हमारी site fitnessrockers.com को visit करें and let the fitness rock